जय हिंद दोस्तों, कल्पना करिए कोई आपकी संपत्ति को हड़प लेता है, आपके घर पर कब्जा कर लेता है और बिना गलती के आपको सजा देता है, तो आपको कैसा लगेगा? इस वीडियो में हम बात करेंगे जो खुद अपने अधिकार तो नहीं ले पाए, लेकिन जीवन भर दूसरे के अधिकारों के लिए लड़ते रहे और उनको न्याय दिलवाया, संघर्ष की विभूति भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की। इनसे जुड़ी कई सारी ऐसी घटनाएं जो आपको अंदर तक झकझोर के तो रख ही देंगी और हो सकता है आपको रोने पर मजबूर भी कर दें। इन घटनाओं को जानने से पूर्व अंबेडकर जी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। 14 अप्रैल यानी कि आज ही के दिन 1891 को उनका जन्म मऊ, जो कि ब्रिटिश भारत में मध्य प्रांत के रूप में जाना जाता था और आज जिसको अंबेडकर नगर मध्य प्रदेश के रूप में जाना जाता है। दोस्तों, अगर मैं बात करूं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पेशे की, मतलब वो क्या-क्या करते थे, तो शायद ही कोई ऐसा व्यवसाय हो जो शायद उनसे अछूता रहा हो। विधिवेत्ता, अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ, शिक्षाविद, दार्शनिक, लेखक, पत्रकार, समाजशास्त्री, मानव विज्ञानी, शिक्षाविद, धर्मशास्त्री, इतिहासविद, प्रोफेसर और संपादक के रूप में भी उन्होंने कार्य किया। वहीं शैक्षिक योग्यता की बात की जाए कि कहाँ कहाँ से हुई, तो मुंबई विश्वविद्यालय से उन्होंने बीए किया और कोलंबिया विश्वविद्यालय से एमए, पीएचडी और एलएडी। ऐसे ही लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से एमएससी और डीएससी। ग्रेज इन से बैरिस्टर एंड लॉ की पढ़ाई उन्होंने पूरी की। और हम देखते हैं ये वही बच्चा है जो अभावों में पला, जो कठिनाइयों का अनुभव करते हुए जीवन की उन विशेष परिस्थितियों का सामना करते हुए आगे बढ़ा। और ऐसे ही पुरस्कार और सम्मानों की बात की जाए तो देश का सबसे बड़ा सम्मान भारत रत्न 1990 में, बोधिसत्व 1956 में और पहले Columbian ahead of their times 2004 में, द ग्रेटेस्ट इंडियन 2012 में और इसके अलावा भी बहुत सारे अवार्ड उनको मिले। आइए जानते हैं उनके जीवन से जुड़ी उन महत्वपूर्ण घटनाओं को जो वास्तव में हम लोगों को भी सोचने पर मजबूर कर देंगे कि ऐसे में हम होते तो क्या करते। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य किसी भी संप्रदाय, धर्म, जाति या व्यक्ति विशेष की भावनाओं को कष्ट पहुंचाने का नहीं, बल्कि संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जीवन के संघर्ष से जुड़ी जानकारी देना है, ताकि आप भी अपने जीवन के संघर्ष को चुनौती मानकर उनका समाधान सफलतापूर्वक कर सकें। यही है। तो बढ़ते हैं उनके जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना की ओर। जहां बच्चे विद्यालय में पढ़ने जाते हैं, वहीं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जब छोटे थे उन्होंने भी कक्षा में प्रवेश लेना चाहा, मतलब दाखिला। लेकिन ये क्या समाज के उस वर्ग से था जो असुविधाओं से तो वंचित था ही, लेकिन असमानता का बोझ भी झेल रहा था। क्लास के अंदर बैठे हुए सुविधा के साथ छात्र पढ़ रहे होते थे और ये बालक जंगली में से टिकटिकी निगाहों से देख रहा होता था कि क्या पढ़ाया जा रहा है। और जब भी प्यास लगती थी तो बाहर खड़ा कर्मचारी मटके में से पानी निकालता तब पिलाता था, और जिस दिन कर्मचारी ना आए तो समझ लो पूरा दिन प्यासा रहना पड़ता था। क्या दोष था उस बालक का। यदि आप उसकी जगह होते तो आपको कैसा महसूस होता। देश की सबसे बड़ी किताब संविधान को जिन्होंने लिखा, आज उसका लाभ देश के सभी वर्गों को मिल रहा है, चाहे वो महिला, पुरुष, ऊंची जाति, नीची जाति, जहां भी जिसके साथ कोई अन्याय होता है तो यही किताब उसको न्याय दिलवाती है। दोस्तों, ये वही बच्चा था जब बाल कटवाने गया तो बाल काटने वाले ने ये कहकर के मना कर दिया कि तू नीची जाति का है और हम तेरे बाल नहीं काट सकते। तब उसने घर जाकर अपनी बहन से अपने बालों को कटवाया। चौदह बहन भाइयों में से मात्र पांच ही जीवित इस वजह से रह पाए क्योंकि कोई भी डॉक्टर बिना छुए इनका इलाज करता था, और इसी अभाव में उनके कई सारे भाई और बहन काल के गाल में समा गए। क्या दोष था इस बालक का। ये दोष था देश की व्यवस्था का। इसमें उन लोगों का क्या कसूर था जिन्होंने जन्म इस देश में तो लिया, लेकिन ऐसी जाति में जिसकी वजह से उनको इन कष्टों का सामना करना पड़ा और कईयों ने तो अपने प्राणों को भी त्याग दिया। दोस्तों, हम ऐसी व्यवस्था को सुधारने के लिए देश के समाज सुधारक के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की आज जयंती भी है और उसको इस पर्व के रूप में मनाते हैं कि उन्होंने देश के विभिन्न वर्गों को न्याय दिलवाने का कार्य किया है। इसी भावना के साथ मेरा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को सत सत नमन। जय हिंद दोस्तों।